Hello friends, friends tax audit का टाइम चल रहा है, एनुअल फाइलिंग का टाइम चल रहा है और आईटीआर 3 फाइलिंग भी साथ ही साथ चल रही है। तो उसी पॉइंट ऑफ व्यू से आज का वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। चाहे तो आप एक Accountant हैं, आप सीए हैं, सीएस हैं, सीएमए हैं, लॉयर हैं, GST Practitioner हैं, आज का वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है बिकॉज आज हम देखने वाले हैं कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट Excel फॉर्मूला जो आपके टाइम, आपके एफर्ट्स को बहुत हद तक सेव कर देंगे। आपका टाइम बचेगा तो आपकी प्रोडक्टिविटी भी बहुत ज़्यादा हो जाएगी। तो आज का वीडियो एंड तक ज़रूर देखिए। और फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त सीए शमशुल आरफीन अपने चैनल पर इसी तरह के मज़ेदार वीडियो लाता रहता हूं। अभी तक हमने GST Practitioner का कोर्स, Income Tax का course, professional accounting course, registration course complete कर लिया है अपने इस चैनल पर। अकाउंटिंग कोर्स के कुछ लेक्चर्स बचे हुए हैं जो हम लोग बहुत जल्द कंप्लीट कर लेंगे। और फ्रेंड्स, इसी तरीके के वीडियोस मैं अपने चैनल पर लाता रहता हूं। तो अगर आप भी इसी फील्ड में अपना करियर बनाना चाहते हैं, जॉब करना चाहते हैं, प्रैक्टिस स्टार्ट करना चाहते हैं, तो आप हैं बहुत ही सही चैनल पर। CA Mitra24 अभी सब्सक्राइब करिए, नीचे है सब्सक्राइब बटन। और कुछ ऐसे कोर्स हैं जो हम लोग बहुत जल्द लॉन्च करने वाले हैं, जिसमें पहला है इन्वेस्टमेंट प्लानर, जिसमें हम लोग सीखेंगे म्यूचुअल फंड और शेयर मार्केट में इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटजीज, और हम लोग सीखेंगे कि होता क्या है share market, demat account. In short हम लोग देखेंगे कि इन्वेस्टमेंट प्लानर बन के भी हम लोग अपने करियर को कैसे ग्रो कर सकते हैं, क्या-क्या अर्निंग अपॉर्चुनिटीज हैं इन्वेस्टमेंट प्लानर बनने के बाद। तो एक तो ये कोर्स आने वाला है। दूसरा, GST एनुअल रिटर्न की ड्यू डेट आने वाली है, तो एक छोटा सा कोर्स GST एनुअल रिटर्न पर भी मैं बहुत जल्द लॉन्च करने वाला हूं। एक छोटा सा कोर्स होगा जिसमें हम लोग जीएसटीआर 9 और 9C को डिटेल में सीखने वाले हैं। तो इसी तरीके के मजेदार वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। और अब सीधे चलते हैं Excel के फॉर्मूला के ऊपर और सीखते हैं कुछ मजेदार इंपॉर्टेंट Excel फॉर्मूला। मैं आपको सीधे लेके चलता हूं Excel के ऊपर। तो फ्रेंड्स, हमें कुछ ऐसी बैलेंस शीट बनानी होती है अपने क्लाइंट्स के लिए, चाहे तो वो टैक्स ऑडिट हो या नॉर्मल Balance Sheet, वो ऐसे ही बनती है। हमने इसके ऊपर डिटेल वीडियो बनाया हुआ है। तो आज हम देखेंगे कि Excel के फॉर्मूले की मदद से कैसे हम 5 मिनट में प्रॉफिट एंड लॉस और Balance Sheet वगैरह बना सकते हैं। कौन-कौन से फॉर्मूले हमें जानने इंपॉर्टेंट हैं ताकि हम balance sheet, capital account, profit and loss account, ये सारी चीज़ें हम लोग बना सकें, टाइम टाइम भी बच जाए और हमारा एफर्ट भी बच जाए और आराम से दो मतलब पाँच से दस मिनट में कैसे हम बना सकते हैं प्रॉफिट एंड लॉस और बैलेंस शीट। क्योंकि जो छोटे मोटे क्लाइंट्स होते हैं उनका टैली डेटा मेंटेन नहीं होता है। किसी भी फर्म में जो छोटे मोटे क्लाइंट्स होते हैं उनका जो डेटा होता है वो टैली में मेंटेन नहीं होता है, वो हम लोग Excel पे ही बनाते हैं। ठीक है, तो कौन-कौन से फॉर्मूले उसके लिए इंपॉर्टेंट है वो आज हम लोग देखने वाले हैं। ऑल दो मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है जो नया फॉर्मेट आया है बैलेंस शीट का, और स्पेशली जो टैक्स ऑडिट के केसेस हैं उनके लिए नया जो फॉर्मेट आया हुआ है, मैंने उसके ऊपर वीडियो बनाया हुआ है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप चाहें तो देख सकते हैं। आज हम लोग देखेंगे कि कैसे हम लोग Excel की मदद से इस तरीके से प्रॉफिट एंड लॉस और बैलेंस शीट बना सकते हैं। सबसे पहले शुरुआत करते हैं बेसिक फॉर्मूला से। देखिए फ्रेंड्स, कई बार हमें रॉ डेटा मिल जाता है कि भाई प्रोडक्ट, प्रोडक्ट मिल गया, उसकी वैल्यू मिल गई और Gst का रेट मिल गया। अब हमें क्या निकालना है उससे, Gst की वैल्यू और इनवॉइस वैल्यू। तो अगर डेटा कम है तो, तो फिर तो काम चल जाता है, डेटा ज़्यादा होता है तो फिर हमें लेनी पड़ती है Excel की मदद। तो कैसे करनी है, देखिए हमें Gst की वैल्यू बतानी है, हमें टैक्सेबल वैल्यू पता है, ठीक है, और हमें पता है Gst का रेट। तो अभी अब अपन को क्या करना है, यहाँ पर जाएंगे इक्वल का साइन, और Excel में कोई भी फॉर्मूला स्टार्ट होता है इक्वल से, ये हमें पता है। हमें बेसिकली टैक्सेबल वैल्यू और Gst का मल्टीप्लाई, मल्टीप्लाई करना है, इंटू करना है। तो हमने सबसे पहले सेलेक्ट कर लिया टैक्सेबल वैल्यू, फिर कीबोर्ड से हमने प्रेस, प्रेस किया मल्टीप्लाई का साइन और Gst का रेट और कर दिया एंटर। तो ये आ गई Gst की वैल्यू। अब सर क्या हमें एक एक रो में जाके अलग-अलग लगाना है फॉर्मूला? तो नहीं, क्या करेंगे, सबसे पहली सेल पे जाइए और शिफ्ट एरो की से कर लीजिए इसको सिलेक्ट, और क्या प्रेस करना है कीबोर्ड से, कंट्रोल डी। जैसे ही कंट्रोल डी आप करोगे फॉर्मूला आ जाएगा। आप चाहें तो आपकी ये तो चार पांच सेल थी, अगर आप चाह, चाहते हैं कि मैं नीचे तक लगा दूं तो कंट्रोल डी कर दीजिए और फॉर्मूला आपका लग जाएगा। जैसे ही आप यहाँ पर वैल्यू करेंगे टाइप और यहाँ पर आप दे देंगे उसका परसेंटेज, Gst मान लीजिए ट्वेंटी एट परसेंट पे लग रहा है तो आपने Gst दे दिया और लग गया उसका Gst। तो इस तरीके से अपन कर सकते हैं वैल्यू। ठीक है, अभी तो हमें सिर्फ यहीं तक चाहिए, तो हम नीचे जितना ये है ये सब चीज़ें हम लोग कर देंगे डिलीट, इसका भी हमें कोई नीड नहीं है। ठीक है सर। अच्छा, इनवॉइस वैल्यू क्या होती है, हमें पता है टैक्सेबल वैल्यू में जब Gst ऐड कर देते हैं तो आ जाती है इनवॉइस वैल्यू। तो अब हमें करना है इक्वल, टैक्सेबल वैल्यू पे जाइए, प्लस का साइन करिए, Gst वैल्यू ऐड करिए और एंटर कर दीजिए सर। सर ये आ गई हमारी इनवॉइस वैल्यू। क्या हम एक एक रो में जाके अलग से लगाएंगे फॉर्मूला? नहीं, अभी हमने देखा है सर कि हम जाएंगे फर्स्ट रो पर और करेंगे सिलेक्ट और कीबोर्ड से करेंगे प्रेस कंट्रोल डी। तो ये पूरा हो गया हमारा फॉर्मूला। अच्छा, अब अगर मैं आपसे कहूं कि मुझे Gst वैल्यू का करना है टोटल, तो आप क्या करोगे, आप जाओगे यहाँ पर ऊपर जाओगे, ऑटो सम पे करोगे क्लिक और एंटर कर दोगे, सर हो गया टोटल। लेकिन देखिए ये बिगिनर लेवल पे चल, चल जाता है, लेकिन अगर आप किसी इंटरव्यू में जाते हैं, आप किसी सीए फर्म में इंटरव्यू के लिए जा रहे हैं, या आप क्लाइंट के सामने ये फॉर्मूला लगाते हैं, तो कहीं ना कहीं थोड़ा सा अनप्रोफेशनल हो जाता है। ठीक है, हो सकता है इसका नेगेटिव इम्पैक्ट चला जाए, क्योंकि ये बहुत ही बेसिक फॉर्मूला है। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले इस पूरी कॉलम को हमें करना है सिलेक्ट। तो कैसे करेंगे सिलेक्ट, जाइए सबसे ऊपर वाले रो कॉलम के ऊपर और शिफ्ट कंट्रोल और डाउन एरो। क्या बोला मैंने, शिफ्ट कंट्रोल डाउन एरो, ये पूरा सेलेक्ट हो गया। अब अपने को क्या प्रेस करना है, ऑल्ट प्लस और इक्वल। क्या करना है, ऑल्ट प्लस और इक्वल। तो ये देखिए हो गया टोटल। उसी तरह इसका करना है टोटल, पहली रो में गए, control shift down arrow select हो गया, फिर ऑल्ट प्लस इक्वल, सर हो गया टोटल। तो ये थोड़ा सा प्रोफेशनल मेथड है। तो इस तरीके से हम करेंगे टोटल। इसके अलावा भी एक फॉर्मूला है, वो उसको बोलते हैं सम का फॉर्मूला, इक्वल एस यू एम, उसके बाद ब्रैकेट लगाएंगे, जिस भी कॉलम का टोटल या रो का टोटल करना है उसको करेंगे सिलेक्ट और ब्रैकेट करेंगे क्लोज और एंटर। तो एक ये हो गया और दूसरा हो गया ऑल्ट प्लस और इक्वल। तो ये हो गए सम के फॉर्मूला। ऐसे आप लगा सकते हो टोटल का फॉर्मूला। आई होप समझ में आ गया होगा, नहीं समझ में आ रहा है वीडियो को रिवाइंड करिए और देखिए। अच्छा, अब एक यहाँ पर आती है एक प्रॉब्लम। हो सकता है आपने ये डेटा किसी सॉफ्टवेयर से निकाला हो, तो सॉफ्टवेयर से निकालते समय हो सकता है कि कुछ वैल्यू में एरर आ जाए। जैसे यहाँ पर अल्फ़ाबेट है, यहाँ पर डिजिट है, इसकी जगह पर आ गया अल्फ़ाबेट। अब अल्फ़ाबेट आने की वजह से ये दे रहा है हमें एरर। तो न सिर्फ यहाँ पर एरर आ रही है बल्कि टोटल में भी एरर आ रही है। ठीक है, अभी हमें इसकी वैल्यू नहीं पता है, लेकिन हम ये जानना चाहते हैं कि जितना टोटल सही है, है ना, जितनी वैल्यू सही है, एटलीस्ट हमें उसका तो टोटल पता हो। जो एरर है वो बाद में देखेंगे, जो सही है उसका टोटल तो हमें मिल जाए। तो हम क्या फॉर्मूला लगाएंगे, इक्वल एग्रीगेट, इक्वल एग्रीगेट। ठीक है सर, अब हमें क्या करना है, टोटल चाहिए, तो इस जो लिस्ट है इसमें चेक करिए सम कहाँ लिखा हुआ है, ये रहा सर सम। सम की वैल्यू क्या है, 9। तो हम चाहे तो इसको डबल क्लिक के भी, डबल क्लिक करके करेंगे सेलेक्ट, अगर नहीं कर सकते हैं तो हम लोग क्या प्रेस करेंगे, 9, 9 करेंगे, फिर लगाएंगे कॉमा। अब हमें क्या, क्या चाहिए, क्या इंस्ट्रक्शन देना है Excel को, Excel को हमें देना है कि भैया जो एरर वैल्यू है उसको इग्नोर कर दीजिए। तो उसका नंबर क्या है, 6, तो करेंगे 6 और फिर करेंगे कॉमा, और जिस भी कॉलम या रो का टोटल करना है उसको करेंगे सिलेक्ट, ब्रैकेट को करेंगे क्लोज और करेंगे एंटर। कितना इजी है, आइए इसमें भी कर लेते हैं। इक्वल्स Aggregate nine comma six comma select करेंगे कॉलम को, ब्रैकेट करेंगे बंद और हो जाएगा एंटर। सर आ गया। अब अगर मान लीजिए यहाँ भी एरर आ जाती है तो अब हमें कोई टेंशन नहीं लेनी है, जितना वैल्यू सही है उसका टोटल हमें मिल जाएगा। जो एरर है वो बाद में देखेंगे, बाद में सॉफ्टवेयर पे जाएंगे या क्लाइंट से पूछेंगे कि भैया यहाँ पर कौन सी वैल्यू चाहिए। अगर वैल्यू मिल गई तो अच्छी बात है, नहीं भी मिली तो एरर को इग्नोर करके बाकी का टोटल हमने निकाल लिया है। तो ये हो गया पहला, आप कह सकते हो फॉर्मूला। अब चलते हैं अगले फॉर्मूले की तरफ। कई बार क्या होता है फ्रेंड्स कि किसी भी सॉफ्टवेयर से जब आप डेटा करते हो एक्सट्रैक्ट, तो कुछ इस तरह का डेटा आता है। आप देख रहे हो ना कितना यहाँ पर गैप आ रहा है। सैलरी पे किया है थर्टी थाउजेंड, इलेक्ट्रिसिटी पे किया है फोर्टी, मतलब फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड और रेंट पे किया है मिस्टर राहुल को फोर लाख फिफ्टी थाउजेंड का। लेकिन यहाँ पे देखिए बहुत ही गैप आ रहा है बीच में। तो हम क्या चाहते हैं, डेटा हमें एक सही तरीके से देखने को मिले। तो सिंपल फॉर्मूला है, आप एक बार में सीख जाओगे। Equal T R I M trim bracket और उस रो या कॉलम में जाना है और ब्रैकेट को क्लोज। बहुत सिंपल फॉर्मूला है, equals to trim bracket, bracket लगाइए, जिस भी रो या कॉलम को सही करना है उसको करिए सेलेक्ट और ब्रैकेट को क्लोज कर दीजिए, एंटर। सही हो गया। अभी हमने क्या पढ़ा है कि हमें हर जगह फॉर्मूला लगाने की नीड नहीं है। कंट्रोल इसको करेंगे सेलेक्ट और कंट्रोल डी, कंट्रोल डी करेंगे तो देखिए हमारा जो अभी तक डेटा गैप था, समझ में नहीं आ रहा था, देखिए वो डेटा कितना सही तरीके से हमारे पास आ चुका है। तो एक सही तरीके से डेटा की प्रेजेंटेशन भी हो गई और टाइम भी कम लगा। अब अगर मान लीजिए यहाँ पर सौ रो हैं तो आपको बिल्कुल टाइम नहीं लगने वाला है। आपको बस क्या करना है, पहली रो में लगाना है फॉर्मूला और फिर सबको करना है सिलेक्ट और कंट्रोल डी, कंट्रोल डी करेंगे, आपका सारा डेटा एक सही फॉर्मेट में सही प्रेजेंटेशन के साथ आपके सामने आ जाएगा। तो ये हो गया अपना दूसरा फॉर्मूला। अब चलते हैं अगले फॉर्मूले की तरफ। कई बार क्या होता है फ्रेंड्स, डेटा हमारे पास इस फॉर्मेट में आ जाता है। ये प्रॉब्लम्स आप लोगों ने कई बार फेस करी होगी कि भाई मोबाइल की वैल्यू मतलब फाइव थाउजेंड है, मतलब पाँच हज़ार की सेल वैल्यू है, टीवी की वैल्यू है नाइन थाउजेंड, लैपटॉप फोर्टी फाइव था हंड्रेड, ए सी thirty five hundred, cooler one zero three four. अब अगर मैं आपसे कहूँ कि मुझे सेल की टोटल वैल्यू बताइए अब आप इसको अगर लगाओगे ना फॉर्मूला सम का, सम का अगर आप फॉर्मूला लगाओगे तो यहाँ तो पहली बात ये फॉर्मूला लेगा ही नहीं। ये देखिए, आइए देख लेते हैं सर, जीरो आ रहा है। तो अब आपको क्या करना पड़ेगा, आपको करना पड़ेगा कैलकुलेटर उठाइए, अलग-अलग ऐड करिए, ठीक है सर, दो चार पाँच दस एंट्री है तो हम कर लेंगे, सौ दो सौ हज़ारों एंट्री है तो कैसे करेंगे। तो हमें करना है, हमें ये चाहिए कि वैल्यू हमें अलग मिल जाए। बेसिकली हमें डीमर्ज करना है सेल को। बहुत इजी है सर, इक्वल, और हमें इधर से चार डिजिट को क्या करना है, सेपरेट करना है, डीमर्ज करना है। तो ये राइट है, अगर आप देखो तो ये राइट का एरिया है, तो हमें यहाँ टाइप करना है राइट। अगर हमें मोबाइल को सेपरेट करना होता, मोबाइल को सेपरेट करना होता तो हम टाइप करते लेफ्ट। तो हमें ये देखना होगा हमें डेटा जो हमें डीमर्ज करना है वो लेफ्ट का करना है कि राइट का करना है। डिजिट जो है वो राइट में है तो मैंने टाइप किया है राइट, ठीक है। और राइट टाइप करने के बाद मैं लगाऊंगा, इसको करूंगा सिलेक्ट। सिलेक्ट करने के बाद मैं दूंगा कॉमा, और कितने डिजिट है सर, मुझे चार डिजिट को करना है क्या, डीमर्ज। तो मैं यहाँ पे क्लिक करूंगा फोर। अगर ये पांच होते तो मैं करता पांच, छः होते मैं करता छः, और मैं करूंगा ब्रैकेट को क्लोज और करूंगा एंटर। सर ये डीमर्ज हो गया। अब आपको कुछ नहीं करना है, सेम जो अभी मैंने बताया, करिए select, control D. Control D करते ही ये इसने क्या कर दिया, सेल को सेपरेट कर दिया, डीमर्ज कर दिया और हमें दे दी हमारी वैल्यू। अब हम इसका आसानी से टोटल कर सकते हैं। तो सिंपली इसका हम करेंगे टोटल। अभी तो फिलहाल मैं बेसिक फार्मूला यहाँ पे लगाता हूँ और इसको करता हूँ सेलेक्ट और करता हूँ एंटर। ओ ओ जो ज़ीरो आ रहा है फ्रेंड्स, ये भी एक एरर है Excel की। कई बार आप लोगों ने ये प्रॉब्लम फेस करी होगी कि आप जब किसी डिजिट को करते हो टोटल तो है तो डिजिट, लेकिन टोटल में आता है ज़ीरो। ऐसा कब होता है, जब आप किसी सॉफ्टवेयर से या कहीं से डेटा को कॉपी पेस्ट करते हो तो उस केस में जब आप लगाते हो टोटल का फॉर्मूला तो वो आता है ज़ीरो। अब आप, आप होते हो परेशान कि है तो डिजिट, मैं लगा रहा हूँ फॉर्मूला तो यहाँ तो आना, आना चाहिए टोटल, बट आ रहा है ज़ीरो। तो इस एरर को कैसे करना है दूर, आइए वो भी देख लेते हैं। सबसे पहले क्या करिए, जिसका भी टोटल करना है, ठीक है ना, उसको कर लीजिए कॉपी। करा हमने कॉपी। अब यहाँ पर आइए, राइट क्लिक करिए, पेस्ट स्पेशल में जाइए, यहाँ पर आपने करना है वैल्यू और नीचे आपने करना है ऐड, वैल्यू और ऐड और करना है ओके। और अब ये आ चुका है आपका डिजिट के फॉर्मेट में। अब आप लगाइए फॉर्मूला और अब आपको मिल जाएगी आपकी वैल्यू। तो अगर आपके पास डेटा इस फॉर्मेट में है और आप परेशान हो रहे हैं कि सर हमें वैल्यू अलग चाहिए, तो बस राइट, अगर आपको राइट का डेटा करना है सेपरेट तो राइट, लेफ्ट का करना है तो लेफ्ट, ब्रैकेट, यहाँ पर 4 डिजिट थी, अगर यहाँ पर होती 5 डिजिट तो हम क्या करते 5, तो हम 4 की जगह करते 5। तो जितने पॉइंट के बाद आपको करना है सेपरेट उतना आपको यहाँ टाइप करना है 4 5 6, और ये हो जाएगा सेपरेट। बहुत इजी फॉर्मूला है, आई होप अभी तक आपको मज़ा आ रहा होगा। अभी आगे और भी मज़ेदार फॉर्मूला है, आइए चलते हैं आगे। फ्रेंड्स सबसे इंपॉर्टेंट ये है हमारा प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट। अब मैं आपको बताऊं, लास्ट डेट चलती है तो कई बार हम लोग टैली पे एंट्री नहीं करते हैं, सीधे बनाते हैं Excel पे प्रॉफिट एंड लॉस और Balance Sheet. और जो छोटी मोटी Balance Sheet होती हैं उनमें तो टैली पे एंट्री नहीं की जाती है, सीधे Excel पे बनाया जाता है प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट। तो कैसे बनता है देखिए फ्रेंड्स, अब इसके लिए हमें Income Tax के रूल को भी सामने रखना है, Gst के रूल्स को सामने रखना है और अपने जो फॉर्मूला है Excel उसके बारे में भी पढ़ना है। तो देखिए सबसे पहले जो सेल की वैल्यू है ये आप कहाँ से लिखेंगे सर, GSTR 3B या GSTR 1, वहां से उठाइए सेल की वैल्यू। तो मैं फॉर एग्जांपल ले ले रहा हूं 10 लाख रुपीस, तो ये वैल्यू तो आपको Gst से लेनी है, सिंपल। ओपनिंग स्टॉक ये भैया लास्ट ईयर से कैरी फॉरवर्ड होगा, तो मान लीजिए लास्ट ईयर का क्लोजिंग था इतना, तो इस बार का ओपनिंग हो गया। परचेज ये डिटेल भी आपको Gst से मिल जाएगी, नहीं तो आपका क्लाइंट आपको बता ही देगा। तो मैं यहां पर लिख दे रहा हूं 6,50,000। फिर क्लोजिंग स्टॉक ये भी चढ़ा देते हैं सर, ठीक है, थोड़ा बहुत डाल देते हैं फ्रेट, थोड़ा बहुत कर देते हैं फ्रेट, ठीक है सर। अब आते हैं नीचे। अब देखिए Income Tax का एक रूल है सर, वो रूल कौन सा है, वो सेक्शन है फोर्टी ए थ्री, बहुत फेमस सेक्शन है सर ये तो। ये जो सेक्शन है क्या कहता है कि एक दिन में 10,000 से ऊपर आप अगर पेमेंट कर रहे हैं तो भैया अकाउंट पे ही चेक, मतलब इलेक्ट्रॉनिक मीडियम से करिए, कैश में नहीं कर सकते हैं। तो कैश में कितना खर्चा अलाउड है, सिर्फ 10,000 तक। तो अब देखिए एक बढ़िया सा फॉर्मूला मैं आपको बताऊंगा। इतना टाइम नहीं होता है किसी के पास कि वो बैठ के टैली पे एंट्री करे, छोटे मोटे क्लाइंट्स का तो ऐसा ही बन जाता है। बस आपको क्या पता होना चाहिए एक बिजनेस में नॉर्मली कौन-कौन से खर्चे होते हैं, वो मैंने लिख दिए हैं। सबसे पहले ऊपर जाइए, equals to R A N D B T, rand between, ये फॉर्मूला है, इसको याद कर लीजिए।
उसके बाद दस हज़ार तक हम कैश में खर्चा दिखा सकते हैं, Income Tax में भी चल जाएगा, टैक्स ऑडिट में भी चल जाएगा, नॉर्मल Balance Sheet में भी चल जाएगा, आईटीआर थ्री में भी चल जाएगा। तो यहाँ पर हम एक रेंज दे देंगे कि पाँच हज़ार से दस हज़ार। अब यहाँ पे कोई भी आप रेंज दे सकते हो, मैं आपको Income Tax के हिसाब से बता रहा हूँ कि दस हज़ार तक कैश में खर्चा अलाउड है। ब्रैकेट बंद, एंटर। और फिर जैसा कि भी हमने बताया है कि जब कॉपी पेस्ट करना होता है तो सारी रो को हम करेंगे सिलेक्ट, कंट्रोल डी। अब इसने क्या किया, इसने हमें, अब हमें सोच सोच के नहीं डालना पड़ा, इसने हमें रैंडम एक वैल्यू दे दी। अब हमें क्या करना है, कोई कुछ ऐसे खर्चे होंगे जो हमें एग्जैक्ट पता होंगे, जैसे सैलरी, कितनी सैलरी हम दे रहे हैं भाई, जितना स्टाफ है, जितनी मंथली सैलरी है वो हमें पता है, तो वो हम यहाँ पे लिख देंगे। सपोज two lakh fifty thousand change हो गया। इलेक्ट्रिसिटी हमें पता होती है, बारह महीने के बिजली के बिल देख लीजिए, आपको पता चल जाएगा क्या खर्चा है, वो खर्चा यहाँ पर डाल देते हैं सर, सपोज तेईस हज़ार। बाकी जो खर्चे नहीं पता है तो हमने उनको रैंडम बेसिस पे डाल दिया। अब हमें कोई टेंशन नहीं है, Income Tax में भी अलाउड है, टैक्स ऑडिट में भी अलाउड है, कुछ डिसअलाउ नहीं होगा। तो ये बन गया आपका profit and loss account. Sir यहाँ पे कैसे ये नेट प्रॉफिट कैसे आ रहा है, ये सब फॉर्मूला कैसे लगे हैं, तो ये नॉर्मल फार्मूलाज हैं फ्रेंड्स। देखिए ग्रॉस प्रॉफिट क्या होता है, सेल क्लोजिंग स्टॉक को ऐड करके ये सारी चीज़ें हम लेस करेंगे जितने भी डायरेक्ट एक्सपेंस हैं। तो यहाँ पे फॉर्मूला क्या लगा दिया, इक्वल्स, इसमें से माइनस लेस करना है क्या क्या, ओपनिंग स्टॉक प्लस का साइन, परचेज प्लस का साइन और फ्रेट, और ब्रैकेट बंद और एंटर। ठीक, ओ, ओ क्या बता रहा है, एक मिनट, दिस माइनस सम का फॉर्मूला भी यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं, तो आइए देखते हैं। ठीक है, तो सम का फॉर्मूला यू भी यूज़ कर सकते हैं और नॉर्मल भी कर सकते हैं, कुछ एरर आ रही थी। ठीक है, उसी तरह यहाँ पर equals to this minus sum bracket, और इन सब का टोटल हमें करना है, बल्कि हमें डेप्रिसिएशन भी लेना है। सर डेप्रिसिएशन क्यों ब्लैंक छोड़ा है अभी बताते हैं। ये हमारा आ गया नेट प्रॉफिट। डेप्रिसिएशन ये कहाँ से उठाना है वैल्यू, ये हमें उठाना है वैल्यू फिक्स्ड एसेट्स का तो शेड्यूल होता है, तो शेड्यूल से उठाना है। तो टोटल इतना था हमारी ओपनिंग वैल्यू, उसके ऊपर डेप्रिसिएशन टेन परसेंट कितना आ गया सर थ्री टू ज़ीरो फोर। Sir ये फॉर्मूला कैसे लगाएंगे, अभी जो हमने ये सीखा है, यहाँ पर हम टैक्सेबल वैल्यू में Gst निकाल रहे थे और यहाँ पर एसेट में से डेप्रिसिएशन निकालना है। तो अब ये वैल्यू हमें कहाँ लिखनी है, प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट में, यहाँ पर। तो ये ब्लैंक छोड़ा हुआ है, तो क्या हम टाइप करेंगे? नहीं। हमें जब दो सेल में एक वैल्यू चाहिए होती है तो हम क्या करेंगे, उस सेल पे जाएँगे और इक्वल करेंगे प्रेस, और हमें यहाँ पे कौन सी वैल्यू चाहिए, हमें वैल्यू चाहिए डेप्रिसिएशन की। तो इसके ऊपर करिए क्लिक और एंटर कर दीजिए, वैल्यू ऑटोमेटिक यहाँ पर आ गई। अब हम जैसे जैसे यहाँ पर वैल्यू चेंज अगर करेंगे तो डेप्रिसिएशन भी ऑटोमेटिकली चेंज हो जाएगा। बेसिकली हमने यहाँ पर फॉर्मूला बता दिया है कि भैया डेप्रिसिएशन की वैल्यू कहाँ से आएगी, डेप्रिसिएशन शेड्यूल से आएगी। तो इस तरीके से फाइनलाइज होते हैं अकाउंट एक किसी भी फर्म में, कोई भी टैक्सेशन की फर्म है, सीए फर्म है, कोई भी लॉ फर्म है, sales, actual, purchase, opening, freight, salary आपको पता है, इलेक्ट्रिसिटी आपको पता है। जो खर्चे आपको नहीं पता है आपको सोच सोच के डालने की ज़रूरत नहीं है। आपको क्या, अ, यहाँ पे लगाना है फॉर्मूला, रैंड बिटवीन 5000 से 10000 की रेंज दे दीजिए। अब आप यहाँ पर कोई भी रेंज दे सकते हैं, 1 लाख से 2 लाख की दे दीजिए, 50,000 से 1 लाख की दे दीजिए, लेकिन आगे चल के आपको हो सकता है प्रूफ करना पड़ जाए कि ये आपने अदर देन कैश खर्चे करे हैं। तो सेफर साइड क्या है कि 10,000 के नीचे रखो और आराम से आपका काम भी हो जाएगा और कोई नोटिस वगैरह भी नहीं आएगा। ऐसे बन जाता है आपका प्रॉफिट एंड लॉस 2 मिनट में। ठीक है, उसी तरह हम बना, बना लेंगे बैलेंस शीट और कैपिटल अकाउंट। तो फ्रेंड्स ये था वीडियो, ये वो इंपॉर्टेंट फॉर्मूला थे जो एक Accountant, चाहे आप सीए हो, सीएस हो, सीएमए हो, कोई लॉयर हो, ये फॉर्मूलाज आपको पता होने चाहिए। इससे आपका टाइम बचेगा, आपका एफर्ट बचेगा, और, और अगर आप कहीं जॉब के लिए जा रहे हैं तो ये वो स्किल्स हैं जिनको दिखा के आप अपने एम्प्लॉयर को इम्प्रेस कर सकते हैं। अगर आप खुद प्रैक्टिस कर रहे हैं तो आप, आप, आप अपना टाइम बचा सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, कैसा लगा वीडियो, कैसे लगे फॉर्मूला, ये आप मुझे ज़रूर बताइए। कुछ और भी वीडियोज़ हैं, मतलब कुछ और भी, अ, फॉर्मूलाज हैं, छोटे-छोटे हैं, वो मैं कोशिश करूंगा किसी और वीडियो में आपको बताने की, लेकिन जो मतलब सबसे ज़्यादा यूज़ होते हैं जो फॉर्मूला, वो मैंने आपको बता दिए हैं। आई होप वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। लाइक करो, शेयर करो। मिलते हैं अगले वीडियो में।